इलेवेंथ अप्रैल से लेके सेकंड मई तक बहुत सारी चीजों को हमको कवर करनी है। जैसे आप में से काफी सारे स्टूडेंट्स का बैकलॉग क्रिएट हुआ होगा, आप में से काफी सारे स्टूडेंट्स का 11th का सिलेबस अभी तक हम लोग ने, और यस आज डे 15 है और डे 21 बहुत ज्यादा करीब आ चुका है, मतलब हम अपने टारगेट के बहुत करीब आ चुके हैं। इसको भी आपको उसी तरह कंप्लीट करना है, ठीक है। हमारा ये 21 Days Challenge का सेकंड पार्ट है। सेकंड पार्ट क्या है? So hi everyone, this is Sameer, welcome to this 21 Days Challenge series. आज हमारा डे 15 है। आप सभी स्टूडेंट्स ने थंबनेल देखा होगा, Master Plan for 99%ile। Yes, इस वीडियो में आप सभी स्टूडेंट्स के साथ मैं नेक्स्ट प्लान डिस्कस करने जा रहा हूं। अभी हमारा 21 Days Challenge series बहुत ही जल्द खत्म होने वाला है, बट उसके बाद हम लोग को करना क्या है, 11th अप्रैल से लेके सेकेंड मई तक बहुत सारी चीजों को हमको कवर करनी है। जैसे आप में से काफी सारे स्टूडेंट्स का बैकलॉग क्रिएट हुआ होगा, आप में से काफी सारे स्टूडेंट्स का 11th का सिलेबस अभी तक हम लोग ने हाथ भी नहीं लगाया है, और रिवीजन करनी है, फुल लेंथ टेस्ट देना है, बहुत सारी चीजें हैं जो कि हमको फॉलो करना है। इस वीडियो में आप सभी स्टूडेंट्स को एक रोड मैप मैं बताऊं। अगर आपके माइंड में ये रोड मैप अगर क्लियर हो गया ना, तो आप उतनी मेहनत, उतनी हार्डवर्क करोगे टारगेट को कंप्लीट करने और, और 21 Days Challenge को उतनी ही शिद्दत से पूरा कंप्लीट करोगे। और यस, आज डे 15 है और डे 21 बहुत ज्यादा करीब आ चुका है, मतलब हम अपने टारगेट के बहुत करीब आ चुके हैं। और जो हम लोग ने प्रॉमिस किया था, जो हम लोग ने कमिटमेंट दी थी, वो कंप्लीट होने वाला है। बस इसी मेहनत को अपनी कंटिन्यू रखो और 21 डेज को पूरा कंप्लीट करो, शिद्दत के साथ, मेहनत के साथ कंप्लीट करो, because इसका फल आपको रिजल्ट डे के दिन देखने को मिलने वाला है, ठीक है। आज के इस वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। जिसने भी अभी तक चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया होगा, चैनल को सब्सक्राइब कर देना and WhatsApp group, Telegram channel join कर लेना। तो चलो सबसे पहले मैं आपको डे 15 का टारगेट बता देता हूँ। डे 15 का टारगेट क्या होने वाला है। कल हम लोग ने ऑर्गेनिक केमिस्ट्री स्टार्ट की थी और दो दिन में ऑर्गेनिक केमिस्ट्री कंप्लीट करने वाले थे, जो कि हम लोग ने एक टारगेट सेट कर लिया था कल ही ऑलरेडी, ठीक है। तो आज आप सभी स्टूडेंट्स को aldehyde, ketones and, uh, carboxylic acid, इसमें से भी 3 क्वेश्चंस आते हैं लगभग, अमाइंस में से भी 3 क्वेश्चंस आते हैं लगभग, तो ठीक है। ये दो Chapters आज आपको प्रिपेयर करने हैं, एज वेल एज अभी यहाँ पे आप सभी स्टूडेंट्स को चैप्टर वाइज टेस्ट भी देना है, ठीक है। चैप्टर वाइज टेस्ट को इग्नोर मत करना, because यहीं से आप सभी स्टूडेंट्स को पता चलने वाला है कि आपकी कौन सी लेवल की प्रिपरेशन हुई है एंड आपके कौन से टॉपिक जो है वीक है एंड सीईटी में कौन से क्वेश्चंस आए हुए हैं। ये सारी चीजें जब आप चैप्टर वाइज टेस्ट दोगे तभी आपको पता चलेगी, ठीक है। Then उसके बाद आप सभी स्टूडेंट्स को क्या करना है, रिविजन करना है। रिवीजन ये दोनों चैप्टर का आज रिवीजन क्या करो, आज पूरे ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का रिवीजन करो, जितना जल्दी हो सकता है टारगेट को कंप्लीट करो, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पूरा का पूरा रिवाइज कर डालो। केमिस्ट्री का लगभग 80% सिलेबस हमारा कंप्लीट हो जाता है, 80 टू 90% सिलेबस कंप्लीट हो जाता है। बस अप्लाइड केमिस्ट्री बचा रहेगा, एक आयोनिक इक्विलिब्रिया एक चैप्टर हमारा बचा रहेगा, बस बाकी सारे Chapters हमारे केमिस्ट्री में कंप्लीट हो जाएंगे। तो केमिस्ट्री में इजीली हम लोग काफी अच्छा स्कोर कर लेंगे। और मैथ्स भी हमारा देखो बहुत ही कम Chapters रह गए, और बाकी जो छोटे छोटे Chapters है वो तो एक दिन में भी प्रिपेयर कर ही सकते हो, लॉजिक मैट्राइसेस वगैरह वो सारे चैप्टर एक दिन में भी हो जाएगा। तो नेक्स्ट प्लान हमारा क्या होने वाला है, एक बार रोड मैप आप देख लो, समझ लो कि कैसे क्या करने वाले, आगे की स्ट्रेटजी हमारी क्या होने वाली है।
एक बार जिसने इस चैलेंज को एक्सेप्ट कर लिया, इस जो रोड मैप मैं आपको बता रहा हूँ इसको भी आपको उसी तरह कंप्लीट करना है, ठीक है। हमारा ये 21 Days Challenge का सेकेंड पार्ट है। सेकेंड पार्ट क्या है कि 11 अप्रैल को हमारा 21 Days Challenge कंप्लीट हो रहा है। क्या हो रहा है, 21 Days Challenge हमारा 11 अप्रैल को कंप्लीट हो रहा है और यहाँ पे लगभग हमारा ट्वेल्थ का सिलेबस मोस्टली कंप्लीट हो जाता है। ट्वेल्थ अप्रैल से लेके फिफ्टींथ अप्रैल तक पीसीएम का हम लोग रिवीजन करने वाले हैं। ट्वेल्थ अप्रैल को मैं आपको पूरा फिजिक्स रिवाइज करने बोलने वाला हूँ, केमिस्ट्री नेक्स्ट डे, फिर उसके नेक्स्ट डे आपको मैथ्स, फिर उसके नेक्स्ट डे आपको पूरा पीसीएम रिवाइज करना है। इस तरीके से वो चार दिन जो है सिर्फ रिवीजन को देना है। और वो जब आप वो चार दिन जब ये रिवीजन करोगे ना, फिर उसके बाद आप जब मॉक टेस्ट दोगे फिर आपको रिजल्ट पता चलेगा कि आपकी क्या प्रिपरेशन हुई है, उसमें आपका स्कोर देखना क्या आएगा। अगर आपने बहुत ही मेहनत के साथ अगर ये जो ट्वेल्व अप्रैल से लेके फिफ्टीन अप्रैल तक इसमें अगर आपने एकदम अच्छे से रिवीजन कर ली ना, तो डेफिनेटली मैं बोलता हूँ आप नियर अबाउट 140 टू 160 स्कोर कर सकते हो। 12 अप्रैल से लेके 15 अप्रैल तक आपने अगर रिवीजन अच्छे से की तो। फिर रही बात 16 अप्रैल से लेके 20 अप्रैल तक, ये चार दिन हमको क्या करना है, मॉक टेस्ट तो देना ही देना है, एज वेल एज हमें 11th के सिलेबस को भी हाथ लगाना है, 11th के सिलेबस को भी कंप्लीट करने का ट्राई करना है, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स, ठीक है। जिसने अभी तक जिसका ट्वेल्थ का सिलेबस नहीं कंप्लीट हुआ है वो 11th के सिलेबस को हाथ बिल्कुल भी मत लगाना, आ, क्योंकि जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है वो ट्वेल्थ का सिलेबस, उसी को पहले कंप्लीट कर लो। कंप्लीट होता है तभी 11th के सिलेबस को हाथ लगाना, और जिसका कंप्लीट हो गया है वो 11th का सिलेबस कंप्लीट करेगा और मॉक टेस्ट देगा। देन उसके बाद 22 तारीख से आप सभी स्टूडेंट्स को सारे एनालिसिस के वीडियोस आने वाले, फिजिक्स में कैसे क्वेश्चंस आ रहे, केमिस्ट्री में कैसे क्वेश्चंस आ रहे, उसके बाद बस वही सारी चीज़ें आपको रिवाइज करती जानी है। एंड वहाँ पे भी आप सभी स्टूडेंट्स को फुल लेंथ टेस्ट को प्रैक्टिस करते रहनी है। Full length test is very much important for your preparation. जितना आप फुल लेंथ टेस्ट को इंपॉर्टेंस दोगे, ये चीज़ जो है जब आप एग्जाम दे के आओगे, एग्जाम दे के जब कॉलेज से जब आप बाहर निकलोगे ना, तब पता चलेगा कि यस फुल लेंथ टेस्ट देने की वजह से कितना बड़ा बेनिफिट हुआ है आप सभी स्टूडेंट्स को। और जो 2023 के जो 12 पेपर है, 12 शिफ्ट के जो पेपर है, वो पेपर को आपको किसी भी तरह सॉल्व करने और 1800 क्वेश्चंस को बहुत अच्छी तरीके से प्रैक्टिस करनी है। 2023 के सारे क्वेश्चंस पेपर्स को as a full length test दे दो और उसको अच्छे से प्रैक्टिस कर लो। और PYQs में लास्ट 2020 से लेके 2023 तक सारे PYQs को प्रैक्टिस कर लो। चैप्टर वाइज के लिए आपको मैंने स्कोर बूस्टर की बुक भी प्रोवाइड की है Telegram Channel पे, वहां पे आप सभी स्टूडेंट्स को मिल जाएंगे। एंड फुल लेंथ टेस्ट आप सभी स्टूडेंट्स को बूस्टर बैच में देखने को मिल जाएगा। तो ऐसा हमारा ये नेक्स्ट प्लान है, ठीक है। ये बाकी के आगे के प्लान है और बाकी सारी चीजें और भी आते रहेगी और भी बहुत सारे यूजफुल वीडियोस आपके लिए आने वाले हैं इसी बीच में, तो वो वीडियोस को भी मिस मत करना। जो भी स्टूडेंट न्यू है इस चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब करके रख देना। बाकी सारे बहुत सारे इंपॉर्टेंट वीडियोस आने वाले हैं आप सभी स्टूडेंट्स के लिए। पेपर को कैसे अटेम्प्ट करना है, कैसे हमको गेस करना है, और बहुत सारी चीज़ें होती है एग्जाम से रिलेटेड, वो सारी चीज़ें मैं आपको इस चैनल के थ्रू बताते रहूँगा। ओके, अभी आ, बाकी सारी चीज़ें मैंने आपको बताई दी है कैसे आपको चैप्टर को प्रिपेयर करना है। वो कुछ इंपॉर्टेंट बता के आपको कुछ मतलब है नहीं, क्योंकि अल्टीमेटली आप सभी स्टूडेंट्स को पूरा चैप्टर को प्रिपेयर करना है। एक बार देखना है तो आप देख सकते हो।
ये एक बार, ये पेज नंबर 258 काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे से कर लेना। ऑल रीएजेंट एंड कैटलिस्ट, इसको भी बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं इसके ऊपर भी। ओके, देन ये अमाइंस के कुछ टॉपिक्स है, try to complete all the syllabus. PCM का माइंड मैप्स आपको Telegram Channel पे मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है, वहां से आप ज्वाइन कर सकते हो। देन आज आपको Chapterwise टेस्ट देना है, यहाँ पे भी Chapterwise टेस्ट ही देना है आपको। जो दो चैप्टर मैंने बताए हैं वो उसका आपको टेस्ट देना है एंड रिवीजन करना है। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का पूरा रिवीजन करना है। नेक्स्ट डे हम लोग स्टार्ट करने वाले मैथ्स में आपको बताऊंगा कैसे क्या क्या करना है, आगे का मैं नेक्स्ट डे प्लान बताऊंगा। और Booster Batch की सारी डिटेल्स यहाँ पे है, 399 प्राइस है। ओके, सारी चीज़ें यहाँ पे आप देख सकते हो और राइजिंग एजुकेशन ऐप के थ्रू आप इसमें एनरोल कर सकते हो। आई होप सारी चीज़ें क्लियर हो गई होगी, सारे डाउट्स आपके क्लियर हो गए होंगे। और मोस्टली अभी हमारा केमिस्ट्री का सिलेबस भी डन हो गया है एंड मैथ्स का and chemistry, maths and physics बाकी है, उसको भी हम लोग बहुत जल्दी कवर करेंगे। व्हाट्सअप ग्रुप ज्वाइन कर लेना जिसने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है। ओके, सारे डाउट्स आई होप क्लियर हो गए mostly and all the very best आज के टारगेट के लिए। एंड मेक श्योर करना कि आज Chapterwise टेस्ट आपने दिया है और ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की पूरी रिवीजन कर लेना, ठीक है। All the very best, thank you so much.